Hello everyone, a very warm welcome on my YouTube channel. जैसा कि आप सब जानते हैं, मैं हूं प्रियंका और आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे cell wall के बारे में। बेसिकली हम डिस्कस करने वाले हैं history, composition, structure and function of the cell wall. इस टॉपिक से मोस्टली आपके टू और थ्री क्वेश्चन जो है वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, चाहे वो के वी एस है, डी ट्रिपल एस बी है, नीट का एग्ज़ाम है। ठीक है, अगर आप इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे तो डेफिनेटली ये वीडियो काफ़ी जो है वो हेल्पफुल रहेगी आप सभी के लिए। So let's start our today lecture. So first of all we talk about the history of the cell, uh, cell wall. इसकी हिस्ट्री किसने किसी uh, की थी, तो वो है हमारा scientist that is the Robert Hooke. उसने बेसिकली क्या देखा था, डेड सेल्स को देखा था। ठीक है, और जबकि uh, जो cell wall है वो किससे मिलकर बनी हुई है, डेड सेल से मिलकर बनी हुई है। तो उसने क्या देखा, डेड सेल को देखा। किस ईयर में देखा था, 1665 में जो है Robert Hooke ने डेड सेल को देखा। Then अब हम बात करते हैं इंट्रोडक्शन की। ठीक है, cell wall क्या होती है, अब डेड सेल से मिलकर बनी हुई कोई structure है तो डेफिनेटली वो क्या है, नॉन लिविंग हुई, नॉन लिविंग है, rigid structure है, जिसकी मैं आगे structure दिखाऊंगी आपको। और आउटर कवरिंग होती है plasma membrane की, ये plasma membrane को प्रोटेक्ट करती है। और जैसे कि आपको पता है fungi, bacteria, algae and plants, इन सभी की जो cell wall है वो डिफरेंट डिफरेंट होती टाइप की होती है, बट हमारे केस में तो cell wall एब्सेंट ही होती है। ठीक है, हमको छोड़ के बाकी सभी में मोस्टली जो है वो cell wall पाई जाती है, लाइक Fungi है, Bacteria है, algae and plants. It is not only give, ये सिर्फ shape ही नहीं देती बल्कि एक मैकेनिकल सपोर्ट भी देती है plant को। ठीक है, cellulose के जो मेन पार्ट cellulose तो होता ही है, cell wall किससे मिलकर बनी होती है plant की, cellulose से। इसके अलावा क्या क्या प्रेजेंट होता है, तो Hemicellulose प्रेजेंट होता है, cutin, pectin, lignin, Suberin, ये सब भी प्रेजेंट होते हैं, बट डिपेंड करता है कि आप किस ऑर्गेनिज्म या किस plant के बारे में बात कर रहे हैं। क्लियर है यहाँ तक सभी को? Then अब आप देख सकते हैं ब्यूटीफुल डायग्राम, जैसे कि आप देख पा रहे हैं plant, plant की जो cell wall, जो बाहर वाली जो कवरिंग होती है वो किससे मिलकर बनी होती है, आ, मतलब जो cell wall है वो cellulose की मिलकर बनी होती है। यहाँ पे Fungi देख पा रहे हैं, ये Fungi की structure है, इसकी cell wall किससे मिलकर बनी होती है, काइटिन की। जैसे कि Bacteria है, पेप्टिडोग्लाइकिन, Algae, इन सभी की जो, इन सभी में क्या है, cell wall पाई जाती है। बट इसमें आप देख पा रहे हैं ना, हमारी तो कोई structure नहीं है, तो डेफिनेटली हम में cell wall क्या होती है, एब्सेंट होती है। क्लियर है? सो ये बेसिक क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में कि plant और एनिमल को डिफ्रेंशिएट जो है मेन, जो कौन सी ऐसी बात है जो plant और एनिमल के बीच में मेन डिफरेंस क्रिएट करती है, that is the cell wall, कि plant के केस में प्रेजेंट होती है, हमारे केस में एब्सेंट होती है। क्लियर है यहाँ तक सभी को?
और अब हम बात करते हैं, जैसे कि ये plant है, इसकी जो आउटर कवरिंग आप देख पा रहे हैं, जिसको हम कॉमनली लैंग्वेज में छाल बोलते हैं, ये किससे मिलकर, ये क्या है हमारी cell wall, ये किससे मिलकर बनी होती है, Cellulose से। ये आउटर कवरिंग देखते हैं ना plant की, ये ये cell wall जो होती है बहुत ही ज़्यादा stiff यानी कि rigid structure है और क्या देती है plant को, एक क्लियर shape देती है, ठीक है। Plant की आउटर कवरिंग से हमें पता लग जाता है अच्छा इसका तना मोटा है पतला है, ठीक है। और ये protective layer की तरह काम करती है ताकि plant को ईजिली से अगर कोई फंगल वायरल अटैक हो तो वो plant जल्दी ख़त्म ना हो जाए, इसके लिए भी वो इसी इन बातों का जो है वो ध्यान में रख के ही नेचर ने ऐसा कुछ क्रिएट किया हुआ है कि ये इस, इस वजह से ये जो cell wall होती है वो हार्ड होती है, एक मजबूत लेयर होती है, मोटी लेयर होती है, ताकि वो plant के इंटरनल सिस्टम को जो है वो प्रोटेक्ट कर सके कम्प्लीटली, ठीक है। क्लियर है? ऑलराइट, क्लियर है यहाँ तक सभी को? कोई डाउट तो नहीं है किसी बच्चे को? अब हम बात करते हैं ये जो Cellulose जिसके बारे में हम पढ़ रहे हैं कि cell wall किससे मिलकर बनी होती है, Cellulose, उसकी केमिकल कंपोजिशन के बारे में जान लेते हैं। तो ये कैसा मॉलिक्यूल होता है, अगर केमिकली बात करें तो ये लीनियर और होमोपॉलीसेकेराइड के unbranched molecules होता है। और ये कैसा नेचर होता है, ये फाइबर्स होता है, टफ होता है, वाटर insoluble, ईजिली से वाटर पास नहीं करता इसमें से। And found in the cell wall of plant mostly stalk में यानी कि डंडे में पाया जाता है Cellulose, स्टम की trunk में, जैसा कि आप ये डायग्राम देख सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं ये पतली सी जो मैंने टहनी पकड़ी हुई है इसमें भी Cellulose है, बट डिपेंड करता है कि इसमें Cellulose का कंटेंट कितना है, वो plant टू plant वेरी करता है, ठीक है। और all the woody portion of the plant body, जैसे कि जो प्योर Cellulose है वो आपको Cotton में देखने को मिला है, जितना ज़्यादा Cellulose कंटेंट होगा वो plant जो है वो उतना ही ज़्यादा सॉफ्ट होगा। जैसे सबसे ज़्यादा मोस्ट अबडेंट अमाउंट में Cellulose जो है वो Cotton में पाया जाता है। देन इनमें फिर जैसे इसकी जो ये plant है, ठीक है, इसकी जो आप क्या देख पा रहे हैं, इसकी जो जो cell wall है यानी कि जो छाल है वो पतली है और इसकी तो और भी ज़्यादा पतली है, है ना। लेकिन जो पहले आपको structure दिखाई गई थी इसकी जो है वो मोटी है, जैसे कि आप इसमें देख पा रहे हैं ना, इसकी जो आउटर वॉल है वो काफ़ी मजबूत है क्योंकि इस plant को ज़्यादा मैकेनिकल सपोर्ट की ज़रूरत है, मतलब एडवर्स कंडीशन में भी ये plant को सस्टेन करने में भी हेल्प करती है। क्लियर है यहाँ तक सभी को? और डेफिनेटली इसका प्रोटेक्टिव नेचर तो होता ही है। होमोपॉलीसेकेराइड यानी कि जो Cellulose में जो केमिकल नेचर की बात करें, जो होमोपॉलीसेकेराइड की चेन होती है वो क्या रोल प्ले करती है, structural role प्ले करती है। ग्लूकोज के जो रेजिड्यू होते हैं Cellulose में, उनमें जो लिंकेज है ना वो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखनी है। Beta one four linkage glycosidic bonds होते हैं जो, ठीक है, और जबकि अमाइलेज के अंदर अल्फा वन फोर लिंकेज, मतलब मतलब बताया गया है कि उनमें जो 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 दो दो structure है, अगर हम केमिस्ट्री में स्टडी करते हैं ना, दो मॉलिक्यूल के बीच में हाइड्रोलिसिस से कौन से बॉन्ड बनते हैं, तो वो वाली चीज़ें आपको केमिस्ट्री में अच्छे से आप इनके structure को structure से डील करेंगे अपनी आगे फर्दर क्लासेस में। बट यहाँ पे आपको जस्ट लर्न करना है कि किस टाइप की लिंकेज देखने को मिलती है। क्लियर है?
अब हम बात करते हैं कंपोजिशन। जो cell wall होती है बेसिक, इसमें क्या कितने फोर पार्ट्स होते हैं, जैसे कि प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी वॉल और बीच में इनकी होती है मिडल लैमिला। अब हम एक ट्रिक से इन चीज़ों को लर्न करने की कोशिश करेंगे। सपोज़ हमारा जो फर्स्ट है मिडल लैमिला, ये लेयर जो होती है ना, ये सीमेंट मटेरियल की तरह काम करती है, मतलब आ, हर मतलब लेयर के साथ ही अटैच होती है। और जैसे कि कैल्शियम, यहाँ पे फर्स्ट ट्रिक देखो आप, सी एम, सी एम जैसे कि कोई चीफ मिनिस्टर होता है वो चीफ होता है, सी एम सी का मतलब सी का यहाँ पे चीफ, सी एम मतलब चीफ मिनिस्टर। यहाँ पे सी से रिप्रेजेंट करता है कैल्शियम, मैग्नीशियम, ये किसमें प्रेजेंट होता है? मिडल लैमिला में। कैल्शियम और मैग्नीशियम के पैक्टेट देखने को मिलती है। मिडल लैमिला किससे मिलकर बनी है? कैल्शियम और मैग्नीशियम के पैक्टेट, जिसमें अमाउंट जो कैल्शियम की ज़्यादा होती है, ठीक है। दो एडजेसेंट सेल्स के बीच में ये लेयर प्रेजेंट होती है, outdoor the primary cell wall के बाहर होती है। अब हम बात करते हैं और किसकी तरह काम करती है चीफ, जिसे कोई भी सीएम है किसी भी स्टेट का, वो सभी मतलब डिपार्टमेंट्स के साथ अटैच होता है, मतलब ध्यान रखता है उन पे, ठीक है। सभी जितने भी मिनिस्टर वगैरह स्टेट के होते हैं, तो ये क्या करते हैं, सीमेंट मटेरियल की तरह काम करता है मिडल लैमेला और नियर बाई सेल्स को होल्ड करे रखता है। अब हम बात करते हैं प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी। इन cell wall को याद रखना बहुत ही ज़्यादा आसान है, जैसे कि आप देख सकते हैं ट्रिक से। Primary wall, secondary and tertiary, इसमें ये चीज़ें कॉमन होती है। जैसे सी एच सी एच देख पा रहे हैं आप, लिखा हुआ है मैंने यहाँ पे, सी रिप्रेजेंट कर रहा है Cellulose और Hemicellulose को, जो कि तीनों में ही कॉमन है। Cellulose और Hemicellulose तो मिलेगा ही मिलेगा। इसके अलावा प्राइमरी cell wall में अगर बात करें तो वो pectin प्रेजेंट होता है। सेकेंडरी में बात करें, क्योंकि सेकेंडरी लेयर जो होती है वो मजबूत होती है as compare to the primary. Primary जैसे जैसे plant बड़ा होता है ये डिक्री मतलब ये ख़त्म होना स्टार्ट हो जाती है प्राइमरी वॉल्स, लेकिन सेकेंडरी मजबूत हो जाती है। इसमें क्या प्रेजेंट होता है? lignin प्रेजेंट होता है सेकेंडरी में, और तीन लेयर प्रेजेंट होती है। एल से यहाँ पे समझ लो कि लेयर प्रेजेंट है, बट इसका मेन नाम क्या है? lignin, ठीक है। S one S two three types की लेयर होती है, स्ट्रेंथ प्रोवाइड करती है, काफ़ी थिक लेयर होती है सेकेंडरी। टर्शरी वॉल की बात करें तो ये प्रेजेंट होती है ट्रैकिड्स ऑफ जिम्नोस्पर्म में ही प्रेजेंट होती है, डिपोजिट इन फ्यू सेल्स, और इसमें ड्राई मैटर होता है प्रोटोप्लास्ट का। इसके अलावा इसमें जो है Cellulose, Hemicellulose के अलावा क्या प्रेजेंट होता है? एक्स यहाँ पे किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? जाइलिन, जाइलिन प्रेजेंट होता है। क्लियर है यहाँ तक? एक बार आप रीडिंग करेंगे प्लस इस ट्रिक पे फोकस करेंगे तो कभी नहीं भूलेंगे, ये मेरा वादा है आपसे। क्लियर है? और ये लेक्चर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा। और प्लाज्मोडेस्मेटा क्या होता है, एक कनेक्शन होता है दो सेल के बीच में, जैसा कि आप इस ब्यूटीफुल इमेज से देख पा रहे हैं। एक सेल है, दो सेल, दोनों सेलों सेल के बीच में छोटा सा गैप होता है कि किसके लिए है, फ्लो करने के लिए, ताकि इस सेल का जो प्रोटोप्लाज्म है, वाटर है, या किसी भी सपोज इस सेल के पास कोई किस चीज़ की कमी हो जाए, लेकिन यहाँ पे वो कमी हो नहीं सकती क्योंकि इस ये सेल से फ्लूइड जो है वो फ्लो करता है इस पोर के थ्रू, जिसे बोलते हैं प्लाज्मोडेस्मेटा, यानी कि प्रोटोप्लाज्म एक सेल से दूसरे सेल में मूव कर रहा है। और आपको बेसिक स्ट्रक्चर तो पता ही होता है सेल की कि वैक्यूल होता है सेंटर पे, cell wall है। अगर plant की बात कर रहे हैं तो cell wall प्रेजेंट होगी, हमारी बात करते हैं तो सिर्फ plasma membrane प्रेजेंट होती है, ठीक है। प्लाज्मोडेस्मेटा दो सेल के बीच का एक कनेक्शन होता है, उसको हम कॉल करते हैं। किसी को कोई डाउट तो नहीं है? अब हम बात करते हैं <coughs> सॉरी, जैसे कि अगर आपसे पूछा जाए बेसिक डिफरेंस क्या है plant और एनिमल में, तो बेसिक डिफरेंस हमारा cell wall का है। जैसे कि plant में ये cell wall देख पा रहे हैं बाहर, लेकिन एनिमल में नहीं प्रेजेंट होती, ठीक है। टफ और फ्लेक्सिबल होती है, जो प्रोवाइड करती है सेल को स्ट्रक्चरल सपोर्ट देती है इस plant को, ठीक है। मेन डिफरेंस क्या है, cell wall का है। अब हम बात करते हैं cell wall का, जो cell wall का मेन <clears throat> प्राइमरी किससे कंपोज्ड होती है, सॉरी कार्बोहाइड्रेट रिसोर्स होता है। मेजर पार्ट जो होता है सेल का Cellulose होता है, hemicellulose, pectin, phenolic and protein compounds होते हैं। फंक्शन की बात करें तो ये cell wall किस चीज़ का काम करती है, प्रोटेक्शन का काम करती है। किससे, बैक्टीरियल एंड वायरल अटैक से बचाती है किसी भी ऑर्गेनिज्म को। अगर Fungi में प्रेजेंट है तो काइटिन की होगी, Bacteria की है तो वो पेप्टिडोग्लाइकिन की होगी। Plant की बात कर रहे हैं तो डेफिनेटली सेल Cellulose की बनी होती है, ठीक है। फिक्स्ड मॉर्फोलॉजी, जो ये cell wall जो होती है फिक्स्ड करती है मॉर्फोलॉजी किसी भी आ, मतलब plant की आ, या मतलब ऑर्गेनिज्म में प्रेजेंट है तो उसकी मॉर्फोलॉजी को मेंटेन करने में हेल्प करती है, क्योंकि ये बाहर की कवरिंग है ना cell wall. और इसके अलावा ग्रोथ एंड डेवलपमेंट भी करती है plant की। और इसके अलावा क्या काम करती है कि plant के अंदर या किसी भी ऑर्गेनिज्म के अंदर कौन सी चीज़ अंदर जाएगी, कौन सी चीज़ अंदर से बाहर आएगी, इन चीज़ों को भी मेंटेन करती है ये, ठीक है। Help in transport of material into and out of the cell. इसके अलावा they are rigid structure and hence help the plant in bearing the gravitational force, मतलब एडवर्स कंडीशन में ये plant को या किसी भी ऑर्गेनिज्म को मेंटेन करने में हेल्प करती है। क्लियर है यहाँ तक, कोई डाउट तो नहीं है? ये हमारी लास्ट स्लाइड है जिसमें हम डिस्कस करते हैं रूमिनेंट्स एनिमल्स, जैसे गाय, भैंस, बकरी, जो क्या खाते हैं, घास फूस, लकड़ी, पत्ते, ये सब कुछ कुछ खाते हैं। आ, क्योंकि क्यों खा पाते हैं, क्योंकि वो डाइजेस्ट कर लेते हैं Cellulose को, क्योंकि उनमें कुछ Bacteria होते हैं उनकी पेट के अंदर, स्टमक में, रुमन।